glands के बारे में कुछ जानते हैं? आप जानती हैं ग्रंथियां किसे कहते हैं? आप लोग इसमें से कोई नहीं जानता है। अभी थोड़ी देर बाद आप सब लोग क्या करेंगे, जान जाएंगे कि ग्रंथियां किसे कहते हैं, ग्रंथियां किसे कहा जाता है, glands क्या होते हैं। कोशिका के समूह को ऊतक कहते हैं, सही है। तो ऊतक हो गया, ऊतक भी हो सकता है, अंग भी हो सकता है और कोशिका का समूह हो सकता है। ये सब क्या करते हैं, रस छोड़ते हैं। क्या करते हैं? रस छोड़ते हैं, एंजाइम का स्रवण करते हैं। ये लोग जो होंगे, जो ग्रंथियां होंगी, ग्रंथियां तीन काम कर सकती हैं, ठीक है ना। जैसे हमारे शरीर में कोई ऊतक हो गया, क्या हो गया, कोई कोई अंग हो गया, क्या हो गया, कोई भी अंग हो गया, और फिर कोशिकाओं का क्या हो गया, समूह हो गया। इन सब में से कोई भी यदि वो क्या कर रहा है, तीन चार चीज़ें, तीन चीज़ें अगर रिलीज कर रहा है, मान लो पहली चीज़ें रस बना रहा है, क्या बना रहा है, रस। क्या बना रहा है, रस बना देगा। और फिर क्या बना सकता है, hormones बना सकता है। क्या बना, क्या बना सकता है, hormones बना सकता है। क्या बना सकता है, और क्या बना सकता है, एंजाइम बना सकता है। क्या, एंजाइम, ठीक है ना, एंजाइम बनाए, ठीक है ना। यानी हमारे शरीर का, अब देखो सबसे पहली बात कि यहाँ ग्रंथि के बारे में आपको क्या बताया गया, ग्रंथि के बारे में ये बताया गया कि हमारे शरीर में, ठीक है ना, ऐसा कोई अंग होगा या ऐसा कोई ऊतक होगा या कोशिकाओं का कोई समूह होगा जो क्या करेगा, या तो रस बनाएगा, या तो एंजाइम बनाएगा, या तो hormones बनाया जाएगा। इन सारी चीज़ों में से, इन तीनों में से अगर कुछ भी वो बना रहा है तब वो क्या है, ग्रंथि है। क्या है, ग्रंथि है। हो सकता है कि कुछ ग्रंथियां ऐसी हों कि ये दोनों बनाएं, क्या करें, दोनों बनाएं। हो सकता है कुछ ग्रंथियां ऐसी हों कि केवल यही बनाएं। हो सकता है कुछ ग्रंथियां ऐसी हों कि केवल यही बनाएं। और ये भी हो सकता है कि कुछ ग्रंथियां ऐसी हों कि जो तीनों बनाएं। क्या करें, तीनों बनाएं। यानी कि जो हमारा ग्लैंड है, ग्रंथि है, वो क्या क्या कर सकता है, ग्लैंड क्या क्या कर सकता है बताओ। रस बना सकता है, एंजाइम बना सकता है और hormones बना सकता है, ठीक है ना। क्या बना सकता है, hormones, हैं, hormones. इन सब चीज़ों में से अगर कुछ भी बना रहा है तब वो क्या है, ग्रंथियां हैं, ठीक है ना। और रासायनिक पदार्थ भी बनाएगा, जैसे रासायनिक पदार्थ में इनका स्रावण भी कर सकते हैं, आप लिख सकते हैं कि स्रावण कर सकती हैं, यानी उसका बहाव कर सकते हैं बनाने के बाद, ठीक है। और रासायनिक पदार्थ में अगर देखा जाए, किसमें देखा जाए, रासायनिक पदार्थ। जैसे रासायनिक पदार्थ में अगर आप देखते हैं तो रासायनिक पदार्थ में आपने जैसे देखा है रस, अगर रस निकल रहा है, क्या निकल रहा है? मान लीजिए क्या निकला? रस। क्या निकल गया? और क्या निकल गया? एंजाइम। क्या निकल गया? एंजाइम निकल गया, ठीक है ना। सबसे पहली बात आपको क्या बताया गया कि रस भी निकला और क्या निकला? एंजाइम। आ, ये दोनों क्या करते हैं? इन दोनों का काम होता है पाचन में सहायता करना। क्या करना? सहायता करना। रुक जाओ, लाइट देख के जाओ यार, जाओ बैठो जल्दी से, इधर बैठ जाओ, पीछे जगह है बहुत तगड़ा, वहां सब जगह है, इसको भेजना रहता है, भेज देते हैं बढ़िया, ठीक है। और कोई तो नहीं आ रहा है? चलो ध्यान से देखो इधर, आपने क्या देखा? आपने रासायनिक पदार्थ में देखा, किसमें देखा? रासायनिक। अगर रस और एंजाइम है तो ये किसका जिम्मेदार होता है? पाचन में सहायता करता है। क्या करता है? पाचन में क्या करेगा? सहायता करेगा। बात समझे कि नहीं? सहायता करता है, यानी अगर रस है तो रस क्या करेगा? पाचन में सहाय। आप उसको पढ़े थे, अरे उसमें यकृत में गए थे, पित्त को पढ़े थे, पित्ताशय से पित्त को पढ़े थे, वो आया था छोटी आंत में, क्या कर रहा था? पाचन, पाचन करने का काम कर रहा था ना। हम वो माध्यम को क्या बना रहा था? क्षारीय बना रहा था, सही है कि नहीं? तो ये सब क्या करेंगे? एंजाइम और रस अगर है तो ये दोनों काम क्या करेंगे? पाचन में सहायक होंगे। पाचन में क्या करेंगे? सहायता करेंगे। और अगर हार्मोन है, क्या है? हार्मोन है, ठीक है ना, क्या है? हार्मोन। तो हार्मोन क्या करेगा? जैविक क्रियाओं का संतुलन में सहायक करेगा, ठीक है ना। ये क्या करेगा? जैविक क्रियाओं, ठीक है, जैविक क्रियाओं के संतुलन में, ठीक है, संतुलन में सहायक है। क्या है? सहायक है। यानी हमारे अंदर जो भी जैविक क्रियाएं हो रही हैं उन सब में ये क्या करता है? सहायता करता है। और ये दोनों क्या करते हैं? ये दोनों क्या करते हैं? पाचन में सहायता करते हैं। अब सुनो, अब देखो ध्यान से, पहली बात आपको बताया गया ग्रंथियां पढ़ाया जा रहा है, क्या? ग्लैंड। आपको क्या पढ़ाया जा रहा है? glands, ग्रंथियां पढ़ाया जा रहा है। इसको आप अंतःस्रावी तंत्र भी कह सकते हैं, ठीक है ना। ग्रंथियां क्या होती हैं हमारे शरीर में? जो हो सकते हैं कि ऊतक हो, क्या हो? ऊतक, अंग हो सकता है और कोशिकाओं का समूह, इन तीनों में से कोई भी होगा और वो क्या करेगा? रस निकालेगा। क्या करेगा? रस। वो रस निकाल सकता है और क्या निकाल सकता है? एंजाइम। और क्या निकाल सकता है? हार्मोन। इन तीनों में से अगर कुछ भी निकाल रहा है तब वो क्या है? glands है। क्या है?
Gland से। ये भी हो सकता है कि, हो सकता है कि कोई glands केवल रस निकाले, ये भी हो सकता है कोई glands केवल एंजाइम निकाले, ये भी हो सकता है कि कोई glands केवल हार्मोन निकाले, ये भी हो सकता है कि कोई glands और एंजाइम दोनों निकाले, ठीक है, ठीक है ना। एक आपका और हो सकता है कि हो सकता है कि कोई glands ये तीनों निकाले, क्या करे, तीनों निकाले, ये भी हो सकता है, ठीक है ना। और फिर उसके बाद रासायनिक पदार्थ में हम देख लेते हैं, अगर रस और एंजाइम है तो ये पाचन में क्या करते हैं, सहायता करते हैं। किस में सहायता करेंगे, पाचन में। और हर हार्मोन जो होगा वो जैविक क्रियाओं के संतुलन में क्या करेगा, सहायता करेगा। कोई दिक्कत यहाँ तक, किसी को दिक्कत? नोट कर लो फिर उसके बाद आगे। हाँ बोलो।
यकृत ग्लैंड है।
हाँ यकृत ग्लैंड है, बिल्कुल सही है। यकृत ग्लैंड अभी आगे पढ़ाएंगे, उसको भी पढ़ाएंगे ना, कोई क्यों परेशान हो।